है है लो डियर स्टुडेंट्स आई होप आप फिट होंगे फाइन होगर मज़ेदार भी होंगे और आपकी स्टडी भी अब तो बहुत ही धमाकेदार चल रही होगी जैसा कि आपको पता है कि हमारा पहला चैप्टर चल ला है सम बेसिक कॉंसेप्ट ऑप कैमिश्टी और हम इ है तो आज कर जो हमारा टौपिक हुआ होगा सिंपल एट्क एडन मौली कुलर मास इस बात को नहां लगा ने ने know सब्सक्राइए यहां पर दिया हम बात करें कि करके हम समझेंगे इस्टी अप जो मौली कुलर मास निकालते हैं जैनली तो आप इसको मौली निकालने के लिए क्या करते हो सम ओफ सम ओफ कि एक्टॉमिक मास कि आफ इच एलिमेंट के क्या कर देते हो आप सम कर देतों मास का तो क्या आजाता है हमारा molecular mass निकल के आ जाता मतलब molecule का मास की बात करना है और atomic में atomic mass में simple atom के मास की बात हम कर रहे हैं इस वात को ध्यान रखना यदि हम बात करते हैं यहां पे simple पहले atomic mass की यदि हम बात करने तो देखो हम ऐसे तो किसी का मास बता नहीं सकते जैसे आप आप पता है आपको मार्केट में आप जाते हो आप बन केजी बोलता हो तो वह बन केजी का वेट लेता है क्या लेता हैं यहीं सिम्पल एक पैनल में रखा हुए है से हमने उसको measurement उठाया वही measurement कहा कर रहा है और वर वल्ड में चल रहा है इसी तरीके से इसी तरीके से हम यहां पे atomic mass को भी define करेंगे इसी तरीके से molecular mass को भी define करेंगे इसको generally हम बोलते हैं relative atomic mass relative समझते हो किसी के comparison में हम बात करते हैं जब हम किसी के कंपेजन में बात करते हैं तो से क्या बोलते हैं बोलो रिलेटिव एक इस बात को ध्यान है अब देखो यहां पर जैसे की definition लिखी हुई है यह ना किसकी atomic mass की तो क्या लेखा हुआ है देखो लिखाओ atomic mass of an element can be defined as the number number which indicate how many times the mass of an atom how many times of mass of an atom of element is heavier in comparison to 1 12 the part of the carbon of an atom carbon of an atom की बात कर रहा है मतलब किसी कंपेजन में निकाल रहा है यहता नहीं कि आपको प्यार कार्वन से ही है आप डिफ्रेंट डिफ्रेंटरी बुक्स पढ़ते हैं तो वहां पर कहीं ना कहीं कंपेजन है हाइडोजन से भी लिखा होता है कहीं कारवन से लिखा होता है जश्ट कंपेर जाना है ठीक है इस वात को ध्यान रखना तो यह आपको statement यादी रखना पड़ेगा यदि मैं इसकी बात करता हूं simple तो यह आपका क्या इसी को हम बोलते मास्स क्या भोलते हैं रिलेटिव अर्टिव अके यह अकाल यह सब्सक्राइब मांस इसको कैसे निकालते इसको निकालते हैं simple, mass of one atom of the element divided by one twelfth part of the mass of one atom of carbon toil simple carbon toil इस तरीक से आप देखो बन ट्वाइल तो ठोट ट्वाइल ठीक है बैसे भी मांस यूनिट इस बात को ज्यान लखना एक अटम एक मास उनिट या हम यू यू से भी लिखते हैं इसको हम सब्सक्राइब कर रहे हैं और यदि आपको मान लो इसको ग्राम में बताना है किसे बताना है ग्राम की बात करते हैं तो आपको में सिंपल आथा सब्सक्राइब करना है तो कैसे करोगे बोलो आप सिंपल आपको फॉर इंटू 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 दी पावर माइनस ट्वंटी फॉर ग्राम ठीक है इस तरीके से आप कर लेंगे अब देखो 14 AMU लिखा हुआ है तो आप इसको क्या लखें ग्राम में 14 इंटू 1.66 इंटू 10 दी पावर माइनस ट्वंटी फॉर ग्राम क्योगी एक नाइट्यूजन एटम का इतना मास होता है अब देखो अब में एक दूसरी बात बता रहा हूँ यहाँ पे अभी अमनें एक दूसरी सात है है अब हमें बात करें नए टर्म allow atomic mass समझना इट्राम किसे बोलते हैं यदि हम ग्राम में की बात करें तो नाम में छिपा हुआ है आतोम कम隩 यह समया आथो ए एक ईटवीट बोलो किसमें लिक हम अप्ट खेह को सिम्पल ऐसा लिख ले थो लिका हुआ है ग़ाम एक निख मास और ग्राम एटम औंवर अबशन से नम अंब एसंड तंव अब अंबान इनृवरे इस क्लाटकर आप आफ़-जो अभर स मलगा नं मास in gram that is gram atomic mass इसी को बोल ला है मतलब आप ऐसे समझ सकते हो that is gram atomic मतलब इसी में मतलब कितने कितने पार्टिकल 6.023 इंटू 10 to the power 23 पार्टिकल ठीक है इतने होंगे इतने जब आप पार्टिकल्स लोग इतना आपको ग्राम मिलेगा जब इतना आपको मास मिलेगा इस बात को ध्यान दगना जब मैं आपको मोल पढ़ाऊंगा मोल वहां पर बत 2.023 इंटू 10 to the power 23 अच्छा इसी को हम क्या बोलते एवो गैड्रो नमबर एन एन बोले तो एवो गैड्रोज नमबर ठीक है यह बात किलियर आप लोगों को तो देखो यहां पर यही बात लिखी होई थी यही लिखी एटमिक ग्राम डेटेज ग्राम मतलब इतने पार्टि मतलब फोर है हीलियम लिया हीलियम का फोल होता था एक एक एटम का मास क्या होता था फोर एम यू और यदि हम इसको क्या ले लिए फोर ग्राम फोर ग्राम लेने पर आप कितने पार्टिकल्स मिलेंगे 6.022 इंटू 10 to the power 23 यानि एन इस बात को ध्यान लगना है जैसे माल लो अब आपने मालो लोक्सीजयन बि Elios मतलब सुस्टीन गिराम उस्टीन लेने पर कितने अक्सीजयन इंट मिलेंगे आपको इतने उ सीजएन आटम मिलेंगे आपकोति कि इतने ऑसीजांट एटम का तो कि यह मास हो जकत ISOP कितना हो सुटीन एमठू कि उसंटीन एम्धू इस अच्छा इसी तरीके से आप नाइट्रोजन ले लो नाइट्रोजन की बात करो तो सेविन ग्राम सेविन नहीं सॉरी सेविन स्क्राम में नंबर होता है पूर्टीन ग्राम बोले तो सिक्स पॉइंट जीरो टू टू इन्टू टू दी पावर 23 नाइट्रोजन अटम मतलब यहां पर अवो गैड्रो नंबर से तो यह वाथ आपको समझ में आ रही होगी यही बनमोल है आपको मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा अभी आगे जब आपको मोल पढ़ाऊंगा तो वहां पर मैं बताऊंगा यहीं एक्चुल में बन मोल है एक मोल मतलब इतने पार्टिकल्स यह बात आप जानते हैं ठीक है अच्छा अब देखो तो लिखा हुआ भी है यहां पर सिंपल क जो किया ग्राम sì एक्टलिट मास इन ग्राम अप इतने लोग है या पैसे मालमग माललो art इतने स्लोके लोग है जहीं एप्तने चिया मिलेंगे स्वाइप लिए अपने ले लिए औक्सिजन ले लिए नहीं हो जाए क्योंग एक बार में यह बात बच्चों की दमाग में नहीं जाती है है इसी लिए मैं आपको बोल रहा हूं ठीक है आप देखो यहाँ पर लिखा हुआ है जैसी आप number of gram atom निकालने हैं तो कैसे निकालोगे आप देखो mass of the element in gram आपको mass of the element in gram है ना divide by atomic mass of the element in gram और क्या रखना में आपको atomic mass simple जिसका निकालना उसका मास divided by atomic mass जिसको को निकालना है आपको ठीक है ना उसका मास को डिवाइड वाइड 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 लेंगे सिंपल तरीके से बोलिए यह बात ध्यान लेंगे पक्का चलो आगे बढ़ते हैं अब देखो अब हम बात कर लेते हैं इसके बाद मॉलिकुलर मास की ठीक है तो जिस तरीके से हमने इसको क्यों किया था इसी तरीके से किसको करेंंगे मॉलीकुलर मास को करेंगे यह भी आप किसınd ac- diseases को डिफाइन करेंगे तो देखो इसको भी हम क्या बोलेंगे फिर इसको भी हम भोल सकते हैं रेलेट्टिव कि compound लिए टिव अ मॉलीकुलर मास ठीक है क्या बोलना रिलेटिव लुग मॉलीकुलर मास क्या समझना अब देखो लिखा हुआ भी है यहां पे जब मॉलीकुलर मास इज नंबर विच इंडिकेट हाउ मैनी टाइम्स वन मॉलीकूल औफ इस सब्स्टेंस इज है विए तु बन 12 व है अच्छा म मतलब क्या है आप मॉलीकुलर मास और इसको निकालने के लिए आपको क्या निकालना पड़ेगा मॉलीकुलर मास इक्क्वल टू सिंपल उसी तरीके से आप फॉर्मूला लगाएंगे क्या मास ओफ कि बन एड बन कि मॉलीक्यूल कि ऑफ दा सब्स्टेंस इस डिवाइड वाई डिवाइड वाई क्या हो जागा डिवाइड वाई बन ट्वेड मास ओफ कि वन एटम ओफ सी ट्वेड डियू है अव्व इस तरीके से जैसे माल लो आपको ओ टू दे दिया वो टू कि हम बात करेंगे तो जैखो कितना है किस्टीन होता है 16 इंटू 2 मालब कितना हो गया 32 आप किसे में रखतो एम्यों मतलब एक मॉलीकूल का मास है एक मॉलीकूल का मास है 32 वह यदि आपको इसको ग्राम में करना है तो क्या करेंगे आप सिम्पल 32 इंटू 1.66 इंटू 10 तू दी पावर माइनस 24 ग्राम ठीक है अब देखो एन्टू की बात करें एन्टू बोले तो कितना हो जाएगा 14 इंटू 2 मतलब 28 अम्यू मतलब क्या हो जाएगा 28 इंटू 1.66 इंटू 10 तू दी पावर माइनस 24 ग्राम इस वात को आप ध्यान रखना बोलो वहीं यह वात ध्यान रखलोगे इतना पक्का जैसे मानलो आप सिम्पल आप एक्टोमिक मास यूनिट में देंगे अब देखो तो सिम्पल आप इसको लिख सकते है यदि लिखेंगे तो 98 इंटू 1.66 इंटू 10 तू दी पावर माइनस 24 ग्राम इस बात को ध्यानक लेंगे आपको यह बात भी किलियर हो रही होगी तो जिस तरीके से आपने ग्राम एक्टोमिक मास निकाला था इसी तरीके से ग्राम मॉलीकुलर मास निकालेंगे अभी हम बात करेंगे यहां तक पहले बता ग्राद हो लेकिन कलियर तो आप यहां पर जो भी हम मॉलीकुलर मास निकाल था वह सारा का सारा ग्राम मॉलीकुलर मास के लिए बात करेंगे तो ग्राम मॉलीकुलर मास के दिए हम बात करें तो इसे बोलेंगे बोलो मॉलीकुलर मास इन ग्राम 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 इन ग् आपटसा भिवर मास्क मतलब लोले तो क्या होगा सिम्पल आप यहाप बोलोगे तुझे हो जब आप इतने पार्टिकल्स लिल्हों या इतने चली ले पावर मतलब तो इतने लोगे स्थ sommes इतने क्या ले लोगे मॉली क्यों ले लोगे कि पोल्टू किसके बराबर आव बोले तो आप बोलोगे यहां पर यहां पर आप जो नंबर ऑगरो ग्राद्र किवस्कीं होर्फ्क है इस बात को ध्यान रखना अब देखो अब यहां पर सिंपल लिखा हुआ भी आप definition भी देख सकते हैं अक quantity of a substance whose mass in gram कि इस नुमेरिकल इक्वल टू इट्स molecular मास नुमेरिकल इक्वल टू तू ता अच्छा आप एंटू ले सकते हो कि एंटू बोले तो 28 ग्राम मतलब सिंपल 6.022 इल्टू टेन्टू दी पावर कि 23 कि सिंपल एंए इस बात को आप ध्यान रखनें अब देखो लिखा हुआ भी है यहां पे फॉर्मूला भी लिखा हुआ है लिखा क्या सिंपल मतलब जिसका निकालना उसका मास टाइस का मास मॉलीकुलर मास किलियर वच्च बाड़ी वो लो किलियर इतना तो आप यह बात भी समझ पा रहे होंगे तो देखो इसको सॉल्व करने के लिए मैं छोटा सा आपको एक ट्रिक बताता हूं अभी अपन कॉस्टन्स को गरेंगे पहले अपन मॉलीकुलर मास निकाल नहीं सीखें में निकालेंगे बस एक बात ध्यान रखना यहां पर इंपोर्टेंट यदि मैं यूनिट लगा रहा हूं मतलब एक मॉलीकुल के मास की बात कर रहे हैं यदि में ग्राम लगा रहा हूं तब आप इतने मॉलीकुल की बात कर रहे हैं एने मॉलीकुल कितने एने मॉलीकुल इ मैं बता रहोंग। अब देखो यदि हम बात कर यहाँ पर हम निकालते हैं सारे कुस्ट को करते हैं बहुत सारे तो हम सिंपल आपको स्टार्टिंग में अभी वह डेफिनेशन बताएते फिर से मैं बताता हूं आपको Molecular mass निकालना कैसे है Molecular मार्स कैसे निकालना आपको सिंपल समय ना समॉप एच यह सम आप एटोमिक मार्स कैसे लिगो सम आप एटोमिक मार्स ओफ एच एटम जब आप एटोमिक मास को एड कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा मॉलीकुलर मास मिल जाएगा तो चलो भई करो क्वेशन आप लोग ठीक है वीडियो को पहुच करना और क्वेशन को खुछ से सॉल्व करना बोलो भई करोगे ना तो देखो मैं लेकरा हूं यहां पर इसको बोलते हैं अमोनिया नाम भी लिखते जाना ठीक है इसको बोलते हैं मीथेन ख 4 करो हरी है ना ओल लिखे देते हैं चलो एस टू सफोर लेते हैं तो फीर आप आपको करके दिखाही दे रहा हूं तक वहीपनी पता नहीं कहां घाया वो गया यह भी डांस करता रहता हमेशा यहां से वहां वहां से यहां ठीक है चलो गई अब देखो यदि यहां पर अमोनिया की बात कर रहे हैं हमें निकालना है सिंपल तो 14 नाइटूजन का क्या होता है मास 14 तो हमने पहली आप से बोला था स्टार्टिंग में कि आपको एटॉमिक मास याद होने चाहिए मिनमम थर्टी अलिमेंट तक तो होने ही चाहिए ठीक है अब 14 किया 14 प्लस 1 इंटू 3 कितना हो जाएगा 17 एम्यू लिखे हैं यह हम इसी को लिख सकते यू यू बोले तो यू को बोलते सिंपल यूनिफाइड मा मतलब समझते हो एक मतलब एक एक एटम या एक मॉल इकल के मास की बात कर रहे है ठीक है तो यू है ना मैं यू लगाऊंगा आपको बुक्स बगएरा में यू लिखाए मिलेगा तो आप समझ जाने अब देखो CH4 यदि मैं कार्बन की मास की बात करता हूं 12 होता है फिलस यह हो गया ठीक है इस बात को द्यान अकलोगे पका चलो भई नैस चलते है इसका गरोगे तो क्या आएगा टू इंटू बन पिलस तलफर का 32 पिलस ऑक्सियन का 16 इंटू 4 कितना हो जाएगा टू पिलस 32 पिलस 64 तो यह आ गया निकल के सिंपल आपका 98 यूनिट ठीक है यह आ गया अब देखो नेस चलते हैं एस टू सी टू ओ फोर इसको बोलते हैं और जैले कैसे या बोलते हैं नाम लिख दे रहा हूं यह आप मिलता रहेगा आपसे है ना तो दोस्ती अभी कर लो इस कंपाउंड से ही तो आप से समझ लो यदि कंपाउंड बेवफा हो गया तो फि 2 पिलस 24 पिलस 64 तो एड करो 448 और 210 केरियाई 1 6 और 1 कि 729 कि 90 आ गया ठीक है यह बात के लिए तो 90 यूनिट आपका आंसर हो गया चलो और क्वेस्टन देते हैं कुछ ठीक है आपको करने है चलो करो फिर अगला क्वेस्टन दे रहा हूं मैं करो भई दिए चीज़ी शीक्स एच 12 ओशिक्स कि 12 एच 22 ओए बन इसको बोलते हैं सुगर ठीक है जल्दी से एनोटू अ फिर करो एप सिंपल ने टूसी ओ थ्री अ फिर करो आप सी एची ओ तरी कैल्सियम कार्बनेट और फिर नेश्ट करो कि एच एच एलो फूर चलो भई करो जल्दी से ज़दी आप सिंपल इसको करोगे तो देख कैसे करोगे टी सिक्स एच 12 वो शिक्स है तो क्या होगा इक्स इंटू ट्वेल्ड फिलस बन इंटू ट्वेल्ड फिलस इंटू ठीक है तो कितना होगया ट्वेल्ड सिख्जा फेविन्ट सेवेंटी टू पिलस यहाँ पे ट्वाइल फिलस 16 सिख्जा 96 जब आप इसको एड़ करेंगे तो जो आउसर आएगा वह आएगा 180 यूनिट चैसलेगा वनेट्ट आप इसको एड़ करेंगे सिंपल तो कितना आएगा यह आएगा आपका 342 यूनिट कि मुझे तो याद है तो आप भी कर सकते हो जब आपको भी प्रैक्टिस कर लोगे तो आपको भी इनके मॉलीकुलर मास याद हो जाएंगे ठीक है अब देखो नेस्ट चलते हैं नेस्ट क्या बोला एनो टू एनो टू बोले तो 14 फिलस 16 इंटू 2 कितना हो गया 14 फिलस 32 मतलब कितना हो गया 426 46 सिंपल कितना आ गया 46 यूनिट आ गया अब देखो अब देखो नेस्ट करना है तो केल्सियम के अटम मास कितना होता है फूर्टी फिलस ट्वाइल प्लस 16 इंटू 3 जब आप इसको करोगे तो कितना आएगा 40 फिलस कितना होगया यह वोगया 60 कि 163 जा 48 अटो ट्वाइल 60 कितना होगया यह सिंपल होगया 100 अब देखो SCLO4 तो क्या करो एड करो 1 पिलस 35.5 पिलस 16 इंटु 4 तो कितना हो गया यह हो गया 36.4 पिलस 16 इंटु 4 इस तरीके से आप questions को कर लेंगे बोलो और questions करा दें कुछ और questions करा देते हैं है ना कुछ और questions अपन कर लेते हैं देखिए आप simple C3O2 निकालो फिर आप करो C6S6 करो जल्दी से फिर करो आप Nash question करो यह करो आप C2 कि एच टू कि एच टू कि टू एच सिक्स है चलो इतने questions और कर लो बात मुंगो देने नहीं है प्रैक्टिस हो जाएगी आपको तो देखो भाई ध्यान से यदि मालों C3O2 का निकालने आपको मॉलीकुलर माश को क्या करोंगे ट्वायल इन्टो 3 पिलस 16 इन्टो 2 कितना हो गया पॉर्टी एट पिलस 32 लग कितना हो गया 80 अब देखो मतलब कितना हो गया सिंपल आपका 78 यूनिट हो गया कितना हो गया 78 यूनिट इस वात को ध्यान रखना अब देखो अब देखो आपको यह बात के लिए आपको यह बात के लिए आपको यह बात के लिए हो गई होगी मैं यहां पर यूनिट लगा देता हूं कि तुम कहो सर ने तो यूनिट लगाई नहीं है ना तो ऐसी गलती नहीं करने है तो आपको यह बात अच्छे से किलियर हो गया होगा अब आपको तभी बनेंगे इस टाइप की क्योंकि यहां पर आपको अब आपको बार-बार कोई टीचर नहीं निकल वाएगा अब आपको यहीं बार-बार प्रैक्टिस करने हैं आपको आप अप अप कर लोगे किसको कर लोगे एक टामिक मास् को जितना जाद आप याद कर सकते तो मिनमां 30 एलिमेंट तक मैं फिर से बोल्ला हुँए बात 30 एलिमेंट तक आप अप को याद कर लो चलो पिर अब हम चलते हैं नेस्ट कोईशन पर भडिया सा क्वेशन है लिखा हुआ है यहां the mass of 2.5 gram atom of oxygen तो देखो ग्राम एक्टम आप अक्सीजन दिया हुआ है मतलब आपको नबर ओफ ग्राम एक्टम दिये हुए और आपको पताओ फॉर्मूला दिया आपने देखा था नमबर ओफ ग्राम एक्टम का देखा है सिंपल माश्वाउप दा एलीमेंट और इन ग्राम हम नहीं ऊसका माश्वाइड वाई एट्व माश्वाउप देलिमेंट से करना तो आपको ग्राम एटम दिए गए हैं ठीक है नंबर ऑफ ग्राम एटम कैसे निकालोगे स्वारी नंबर ऑफ ग्राम एटम तो दिए गए हैं नंबर ऑफ ग्राम एटम एक्वाल टू मास ओफ ऑक्सीजन एटम डिवाइड वाई एटोमिक मास ओफ ऑफ ऑक्सीजन एटम ठीक है अब देखो यह दे दिया आपको अब सिम्पल यदि आपको मास ओफ ऑक्सीजन एटम दे रहा है तो मास ओफ ऑक्सीजन एटम बोले तो कितना दिया हुआ है बोलो यह तो निकाल नहीं है आपको मास ओफ ओक्सीजन एटम तो निकाल नहीं है तो सिंपल यह क्या हो जाएगा यदि आप देखोगे तो यह मल्टिप्लाई हो जाए क्रॉस मल्टिप्लाई का तो नमबर ओफ ग्राम एटम कितना है 2.5 अच्छा और अब यहाँ पे सिंपल आप इसको मल्टिप्लाई करेंगे मैं इसको इस तरीगे से लिख देता हूं मास और सिंपल क्रॉस मल्टिप्लाई किया हमने मास ओफ ओक्सीजन एटम वह हो गया सिंपल आपका 2.5 इन्टु 16 मतलब यह हो गया सिंपल मतलब इसको मैं इस तरीगे से लिख देखो 2.5 को इन्टु 16 मतलब कितना हो गया एट फाइब जा 40 ग्राम आगे सिंपल आंसर क्या आगया 40 ग्राम सिंपल आपको एटम मास का खेल है यदि आपको एटम मास याद है तो आप आप सब्सक्राइब आप देख सकते हैं यहां पर प्रॉट्टी ग्राम दिया हुआ है अब हम चलते नेस्ट कॉशन पर अगला कॉशन के आप बोला इसको ध्यां समझना लिका हुआ है क्याल्ग ग्राम एटम इन टूपॉइंट फी ग्राम ऑफ सोडियम जोको वह ग्राम ए एटम इसक्वल्टू क्या था सिंपल मास ओफ यह सोडियम का निकालना है मास ऑफ सोडियम एटम कि डिवाइड वाई कितना हो जाएगा बोलो मास ऑफ सोडियम एटम डिवाइड वाई ए अटॉमिक मास और सोडियम एटम सो मास ऑफ सोडियम एटम कितना है यह दि मास ऑफ सोडियम एटम बुला जाए तो टू पॉइंट्ट रिये डिवाइड वाइड वाइड च्वेंटी त्री कितना आ गया बनवाइड टेन मतलब सिंपल कितने आ गए जीरो पॉइंट वन तो आप लिक सकते हो यहां पे जो सिंपल नंबर ओफ ग्राम एटम आ रहे हैं नंबर ओफ ग्राम एटम वह आ रहे हैं जीरो पॉइंट बोलिए बैए यह बात के लिए देख आंसर भी दिया हुआ है सिंपल जीरो पॉइंट बन इस तरीके से हमारा आंसर आ गया है अब हम चलते नेस्ट कोउशन सब्सक्राइब हमारा अगला क्वेशन क्या बोला है घ्यान समझना देख क्या लिखा हुआ है लिखा हुआ है केलकुलेट दा मास ऑफ बन पॉइंट फाइब ग्राम मॉलीकुलर की बात कर रहा है और हमें पता है ग्राम मॉलीकुलर मास की बात पता है सिंपल सा तो सबसे प वो कितना आगा एपाल इसल्फूूरिक एसेड का फॉर्मूला क्या होता है एसटव आप स्ट्वूर मॉलीकुलर प्रियुक्त इस ऑफर इस ल्फूरिक एसट बोलते हैं मतलब सिंपल कितना वोड़ा तू इंटू वान पिलस टर्टी टू पिलस इसेउट हैं इंटू है न 1.5 ग्राम मॉलीक्यूल लेने पर स्ल्क्यूरेक एस दिए है। क्या मस होगा तो देखो हमें क्या निकालना number myself ग्राम एटम एक्क्वल टू क्या होता है सुरी ग्राम मॉलीकूल की बात करेंगे आप ए ग्राम है कि मॉलीकूल तो कैसे निकालोगे आप बोलो आप निकालोगे आप एक्क्वल टू मास ओ अ मास ओफ सल्फियूरिक असेड निकालना है मैं डिवाइड भाई जो मॉलीकुलर मास ओफ सल्फियूरिक असेड इन ग्राम ठीक है यही है तो देखर मॉलीकुलर मास के दिए हम बात कर रहे हैं आपर तो कैसे मॉलीकुलर मास के दिए हम बात कर रहे हैं तो कैसे नंबर ओफ ग्राम ओलीगूल कि मॉलीकुलर मास ओफ सल्फियूरिक असेड बड़ाइड बाइडवाइड कितने कर दोगं कर दोगे तो सिंपल आपका मास और कि सल्फ्यूरिक एसेड कि एक क्वाल टू कितना हो जाएगा बन पॉइंट फाइब इन्टू नाइन्टी एट देखो वह यह आ गया आप इसको इस तरीके से भी सॉल्व कर सकते हो इसको मैं तो लिख देता हूं इन्टू नाइन्टी एट कितना बचा 49 मतलब कितना अगया त्री नदा ट्वंटी सेवन कितना है 29जा 27 केरी आई-2 दी फोड़ा ऑं थ्ुड़ क्रिव जा ट्वैल और टू कितना हो गया 12 वार टू होता है 14 ग्राम हो गया तो आपको यह बात के लिए तो यहाँ पर आंसर भी क्या दिया हुआ हुआ ह नाम ही दिया हुआ है बोलो वही केलियर को मैंने भी सॉल्व कर दिया आपको सॉल्यूशन भी दिया गया तो डॉंट बरी आपको कहीं भी प्रॉबलम आती है आप बार-बार क्वेस्टन को देखिए तो यहां पिना टीचर गुस्टा होगा नकोच होगा मोबाइल आपका मैं कि दा मॉलीकुलर मास उप गणी टीचंब हुआर् सॉट मॉलॉड अब देख करें गलॉकोस के मॉल्यूलर मास की देखओ मॉलीकुलर मास एक्वल टू क्या आएगा दी सिफ सक्षह धी यहांपर लाइल इन्टु सिख क्लस वन इन्टु क्थीन इन्टु सिट्ना अब ईक टूर्थ तो चौल यहाँ उनिट लगाएगा मैं एक यहांपर यूनिट लगाएगे क्या यू यूनिफाइड मांस ठीक है किलियर तो आई होप आपको ये बात भी किलियर हो गई होगी तो इसी के साथ ये टॉपिक होता है यहीं पर समाप और आई होप आपको बहुत मज़ेदार परीके से समझ में आ गया होगा इसी के साथ मिलते हैं अपन नेश टॉपिक में इसी फिरकार के जब तक के लिए आप पढ़ते रहिए बढ़ते रहिए औल दा वेस्ट माइफ्यूचर डॉक्टर इंजिनियर्स एंड आई एस पीचिए